हेलो फ्रेंट्स आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे एंटीपीसी का कम्प्रीट मेडिकल प्रोसेस के विसे में जैसे फ्रेंट्स आप मेडिकल देने के लिए जाएंगे तो ये सारा प्रोसेस आपके साथ होगा तो friends देख लेते हैं कि आखिरकार आपको कौन-कौन से चरनों से गुजरना पड़ेगा इनमें से किसी भी चरन में आप unfit हो जाते हैं या फिर कोई fail हो जाते हैं तो आपको NTPC से बाहर किया जा सकता है देखे friends जो भी मैंने यहाँ पर steps लिखे हुए हैं ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि आपके साथ भी ऐसे ही step by step medical आपका लिया जाएगा ये depend करता है friends कि कौन से चीज का doctor जो है वो पहले मौजूद है उस हिसाब से आपका medical लिया जाता है और friends ये आप बिल्कुल भी मत सोचिएगा कि आपका medical जो है वो एक दिन में complete कर लिया जाएगा आपको medical जो है वो दो से तीन दिन कम से कम लग सकता है और इसके लिए आपको arrangement खुद का करना होता है तो चलिए friends जान लेते हैं कि आखिरकार medical के अंदर क्या-क्या check-up होते है तो सबसे पहले बात करे friends तो chest का x-ray लिया जाता है फिर आपका blood pressure check किया जाता है urine test check किया जाता है friends देखिए ये सारे जो भी detail मैंने लिखा है यहाँ पे ये सबकी बिसे में मैं नीचे आपको complete detail मैं आपको बताने वाला हूँ बस ये उपर में headings है जिसके बारे में मैं आपको यहाँ पर आउगत करा देता हूँ कि ये ये check-up किया जाता है उसके बाद आपका ear का test फिर physical test hydroceal और varicoceal test next आपका friends piles test और stammering, फिर teeth, height and weight और फिर eye test और eye test के अंदर आपका friends कई test होते हैं जैसे कि distant vision test, near vision test eye surgery का check-up किया जाता है color blindness का check-up किया जाता है आप friends मैं आपको एका करके detail में इसके विसे में जानकारी देता हूँ तो सबसे पहले बात करते हैं friends chest का x-ray का देखिए आपका जो chest होता है उसका x-ray लिया जाता है और जैसा कि friends आपको पता ही होगा कि chest के अंदर देखे total 25 rib case होते हैं 12 आपका left, 12 आपका दाया side में और एक आपका बीच वाला जिससे जुड़ा होता है तो इन rib case के अंदर ये check किया जाता है देखिए भाई कोई दिक्कत तो नहीं है कोई दर्द या फेन तो नहीं फिल हो रहा है तो mainly आपका rib case के अंदर check किया जाता है कहीं fracture या फिर टूट फूट या फिर उसके अंदर rot तो नहीं डला हुआ है तो ये तीन बातों को ध्यान रखा जाता है यदि आप इसमें fit किया जाते हैं तो आपको next process के लिए भीजा जाता है नेक्स्ट बात करें तो next जो है वो blood pressure check up किया जाता है तो देखिए फ्रेंट्स blood pressure के अंदर normally 82, 120 के बिच होता है और इसके आसपस भी रहता है तो आपको normal माना जाता है लेकिन जैसे आप जाते हैं आप हरबड़ी में जाते हैं या फिर कुछ समसिया के साथ आपको जाना पड़ता है अचानक एक आएक आप medical देने के लिए पहुँच जाते हैं तो ऐसी सिती में BP जो है वो थोड़ा सा high हो जाता है तो आप ऐसा करेंट्स कि जब medical आपका हो उसे एक से दो दिन पहले ही आप वहाँ पहुँच जाए और अच्छे से खाना फिना खाया है ऐसा ने कि एक दम हड़बड़ी में कुछ खा लिये कुछ अलग से जो आप regular खाते हैं उसी को खा के जाए ताकि आपका BP जो है वो normal रहे आपको बहुत ज़्यादा uncomfortable महसूस ना हो तो कम से कम medical से एक से दो दिन पहले जाए तो आपके लिए ज़्यादा वेथर होका आपका BP जो है वो normal रहेगा जैसे कि आपका रहता है तो BP में generally लोग बाहर नहीं होते हैं बस आपको प्रियास करना है कि एक दिन पहले जाना है और नॉर्मल तरीके से चेक अप कराना है ठीक है नेक्स्ट आपका चेक अप की बात करें तो urine टेस्ट होता है इसमें क्या होता है कि डॉक्टर आपको छोटा सा CC दे देते हैं और बातरूम में बोलते हैं जागर के इसमें अपना मुत्र जो है वो दे करके आओ तो CC के अंदर आपका पिसाब भड़ना होता है और वो CC जो है डॉक्टर चेक अप करते हैं जनरली आपका मुत्र के अंदर जो है पिसाब के अंदर जो है फ्रेंस वह है जिए प्रेंस भड़ना है अगला है Ф्रेंस फिजिकल टेस्ट है फीजीगल टेस्ट के अंदर क्या होताई तो मेंको थोड़ा सा इसके पाद आपका इसके अंदर मेंक हीं किया आता है प्लाइट स्के शैब कर देख़ाका टीक्ट आप 10 candidate medical देने के लिए गये हुए हैं और 9 candidate ऐसे होते हैं जिनका ना तो flat foot है और ना ही knock नी है और ना ही हाथ मुडा हुआ है और एक candidate ऐसा है जिनका flat foot है या फिर knock नी है तो एक candidate को बाहर किया जा सकता है ठीक है क्योंकि railway को चाहिए fit बन दे ठीक है तो अब 9 candidate उनको मिली गया है फिर तो एक candidate को ऐसा करके बाहर कर दिया जाता है लेकिन जिनरली फ्रेंड्स ऐसा होता है कि railway के अंदर ना तो आपको नौकनी में और नहीं व्लाइट फुट में और नहीं bend हैं मतलब मुड़ी भी हाथों में बाहर किया जाता है तो यह तीनों के लिए अपनी सिंध रहें आपको बाहर नहीं ठीक-ठाक लेक्टे हैं uh he आप किसी चीज़ और रिविवजन सकते हैं नहीं किया जाएगा तो फिजीकल टेष्ट में आप से इंपको नूड कराकर दिया डएगा आपका फ्रैट cream यहाद और और हम्हें रिखान को चेक करा है इसमें आप जनरली लोग बाहर नहीं होते हैं ठीक है फ्रेंट्स उसके बाद हाइड्रोसिल और वेरिकोसिल टेस्ट जो है वो किया जाता है देखे फ्रेंट्स यह काफी मेजर इसू है यदि इसमें समस्तिया होता है तो लोगों को बाहर किया जाता है लेकिन ध्यान रहे फ् जाता है और फोड़ा साइड जो है थोड़ सा इंक्रीमेंट हो जाता है बड़ा हो जाता है ठीक है और इसका फिर आप जनरली ऑपरेशन होता है और आज कल तो इंजेक्शन के माधि हमसे भी लोग पानी निकाल देते हैं बट अपरेशन सबसे ज्यादा easy method होता है friends तो operation करवा करके इसको आप ठीक करवा सकते हैं तो friends testicle के अंदर अगर पानी भर जाए दोनों में से किसी के अंदर तो आप operation सबसे ज़्यादा बढ़िया method होगा आप करवा लें अगर अभी से समस्या है तो पहले से पहले करवा करके रख लें याकि आपको अदर देकत ना हो वहीं friends वहरी को सील की बात करें तो जनरली इसके अंदर क्या होता है कि एक testis का size जो है वो थोड़ा सा बढ़ा होता है और दूसरे testis का size जो है वो थोड़ा सा छोटा होता है अगर उनीस बीस हो नहुत वह थोड़ा बहुत बहुत बढ़ा छोटा हो तो आपको रेल्यवे के अंदर डुकल लिए जाता है इसमें बाहर नहीं किया जा सकता है ठीके friend नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट आपका जो है वो piles चेक ठीक है तो piles के अंदर अगर समझते हैं तो piles आप एक बाद ठीक करवाले friends इसका भी एक मात रिलाज है operation और जल्दी से जल्दी यह भी ठीक करवाले हालांकि इसके अंदर भी आप फेल हो जाते हैं तो फिर आपका जो है वो रिमेडिकल दिया जाता है रिमेडिकल में आप इसे ठीक करवा सकते हैं ठीक है फ्रेंट्स और अब उसके बाद बात करें फ्रेंट्स तो आपका जो है अब बात करते हैं टीथ के अंदर तो टीथ अगर बहुत ज़्यादा उबर खाबड़ है मान लिजे दो से एक से दो टीथ जो है वो उबर खाबड़ है या फिर दाथ जो है वो सड़े हुए है तब भी कोई इसू नहीं है रेलवे इसमें बाहर आपको नहीं करती है लेकिन अगर बहुत ज़्यादा टीथ जो है वो उबर खाबड़ है चार-पांच टीथ उबर खाबड़ है तो उसका आप सही करवा लें ज्यादा बहतर होगा एक इंप्रेशन बनेगा ठीक है बट इसके अंदर रेलवे जो मैंने उबर बहुत सयब्स से अगरणा इसे अइसके भी नगा जाता है और यहां पर अपका कुछ नहीं है आप अपका 203 मीट हो यहां थo 25 सिंटीमितर है तो उसके फिल्कुल भी रेलवे के पोदशा ही हूँआakah 65 सिंट process हो तो पचपन के जी मांगा जाएगा, पचास के जी मांगा जाएगा, यह बिल्कुल भी नहीं है, आप कोई भी बेट के हो, कितना भी आपका हाइट हो, आपको railway में रख लिया जाता है, उसके बाद friends, आपका ear test है, कान का टेस्ट है, तो कान का टेस्ट जेनरली नहीं किया जाता है railway के अंदर, बट आप normal आपको कम से कम सुनाए देना चाहिए, मतलब आप आसपास के द्रिशियों को easily आप समझ सके, बातों को समझ सके, सुन सके, तो ear के अंदर बहुत जादा major issue नहीं है, उसके बाद बात करते friends, आई टेस्ट कर ठीक है, तो आई टेस्ट जो है friends, एक major issue है बहुत बला issue है, और इसके अंदर से अगर कोई भी समस्या होता है, तो आपको सीधा railway से बाहर कर दिया जाता है, इसमें किसी प्रकार का कोई भी रियायत नहीं है, कोई भी छूट नहीं है, मैं फिर से कह दूँ, अगर AI के अंदर कोई criteria में आप सफल नहीं हो पाते हैं, तो कोई भी पोश्ट आपको नहीं मिलेगा, सीधा railway के अंदर से बाहर कर दिया जाता है, सीधा आपको railway से बाहर कर दिया जाता है, अगर इसके अलावे मैंने जितना भी टेस्ट बताया, जैसे हाइड्रो सीलका हो गया, बलड प्रिसर हो गया, या फिर चेस्ट का एक्सरे हो ग तो ये सब क्रैटेरिया में से किसी में आप फेल हो जाते हो, तो आपको सिधा बाहर कर दिया जाएगा, देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आई टेस्ट की बात करेंगा, तो railway के अंदर टोटल NTPC में 13 पोस्ट है, और सभी पोस्ट के लिए अलग अलग आई टेस्ट का क क्रैटेरिया मांगा गया है, जो कि एक विस्तार में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, यहाँ पे मैं बताने लगा तो काफी ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा, डिस्टेंट विजन क्या होता है, परतेख पोस्ट के लिए अपना अपना डिस्टेंट vision है परतेक post के लिए अपना near vision है color blindness हो गया तो ये सारे post का अलग-अलग criteria है friends वो मैं सारे post का next video में बताऊंगा मिलते हैं friends next video में तब तक के लिए नमस्कार